Hello friends, welcome to Ranjan institute. आज के इस lecture में फ्रेंड्स हम GATE 2004 chemical reaction engineering के सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पे एक Chemical Reaction दिया गया है, ठीक है, और हमें उसका रेट एक्सप्रेशन दिया है, ठीक है, और जो ऑर्डर है with respect to carbon monoxide, hydrogen और सी एच थ्री ओ एच, वो हमें अल्फा बीटा गामा दिया गया है, ठीक है। तो हमसे ऑप्शन में पूछा जा रहा है कि which of the following is not possible, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन में देखिए कहीं पे भी ये गिवन नहीं है कि ये रिएक्शन एलिमेंट्री रिएक्शन है, ठीक है। तो अगर ये एलिमेंट्री रिएक्शन होता तो डायरेक्टली आपका अल्फा वन होता, beta two and gamma one, directly ये हो जाता, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ये हमें नहीं गिवन है कि ये एलिमेंट्री रिएक्शन है या कौन सा रिएक्शन है, ठीक है। तो अल्फा बीटा गामा कुछ भी हो सकता है फ्रेंड्स, कोई भी वैल्यू हो सकती है, ठीक है, क्योंकि ऑर्डर कॉम्प्लेक्स रिएक्शन का हम स्टोइकियोमेट्री देख के डिसाइड नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये थोड़ा सा मुझे इनअप्रोप्रिएट क्वेश्चन लग रहा है, ठीक है, क्योंकि ऑर्डर तो कुछ भी हो सकता है ना, तो इवन ए ऑप्शन भी पॉसिबल है कि अल्फा वन हो, बीटा वन हो और गामा वन हो, ठीक है, ये भी हो सकता है। लेकिन चलिए हम देखते हैं कि मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर इसका क्या हो सकता है। चलिए देखिए, जो अल्फा वन है, बीटा टू है एंड गामा वन है, अगर ये एलिमेंट्री रिएक्शन है तब, ठीक है। अगर ये कॉम्प्लेक्स रिएक्शन भी होगा ना फ्रेंड्स, तो क्या होगा कि जो रेट होगा वो इसी प्रपोर्शन में वन टू वन के ही प्रपोर्शन में ज़्यादातर चेंज होने का चांसेज है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अल्फा बीटा और गामा का जो प्रपोर्शन है वो कुछ इसी टाइप का है, वन टू वन, ठीक है, वन टू वन। और यहाँ पे देखिए अल्फा बीटा गामा, यहाँ पे भी वन टू वन का ही प्रपोर्शन है, टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो सेम ये वाला प्रपोर्शन आएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो बी डी और सी में ये प्रपोर्शन में है वन टू वन के, जो भी स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट है उसी के प्रपोर्शन में है, जबकि ऑप्शन ए में ये प्रपोर्शन में नहीं है, तो इसलिए मोस्ट सुटेबल आंसर इसका ए होगा। वैसे मैं आपको बता देना चाह रहा हूँ कि ए भी आपका ये, अ, ऑर्डर हो सकता है, ठीक है। आप, अ, लेवेंस्पील बुक में अच्छे से पढ़िए ऑर्डर के बारे में, और फिर आप कमेंट बॉक्स में लिखिए कि ए पॉसिबल हो सकता है कि नहीं। अब चूंकि हमें all in all four options one we need to select कि which is not possible, then A is most suitable answer that it is not possible.
सेकेंड क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स, ये अमोनिया सिंथेसिस है, ठीक है, उसका रेट एक्सप्रेशन हमें दिया गया है, ठीक है। तो इफ रिएक्शन रिप्रेजेंटेड बाय, हमने क्या किया कि कोफिशिएंट को हमने टू से डिवाइड कर दिया है, तो यहाँ one by two, three by two और यहाँ पे भी शायद वन बाई टू होगा, यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो गया है फ्रेंड्स। यहाँ, हाँ, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट टू रहेगा ना, तो टू से डिवाइड करेंगे तो ये वन आ जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो आप इसको करेक्ट कर लीजिए, तो अब ये सही है, ठीक है, टू से डिवाइड। तो रेट एक्सप्रेशन फ्रेंड्स चेंज नहीं होता है, क्योंकि कोई भी आप स्टोइकियोमेट्री कुछ भी चेंज करिए डिवाइड या सब, अ, मल्टीप्लाई करके, जो ऑर्डर है वो तो चेंज होगा नहीं ना, तो जब वो ऑर्डर चेंज नहीं होगा तो रेट एक्सप्रेशन भी चेंज नहीं होगा, इसलिए हमारा बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा friends. Third question, endothermic aqueous phase first order irreversible reaction एक एडियाबेटिक प्लग फ्लो रिएक्टर में हो रहा है फ्रेंड्स, ठीक है। तो रेट ऑफ रिएक्शन हमें बताना है कि, अ, मैक्सिमम कहाँ होगा, ठीक है, या टेम्परेचर प्रोफाइल हमें बताना होगा, ठीक है। तो endothermic reaction A to B a reversible reaction है फ्रेंड्स, ठीक है। तो अगर ये रिएक्टर एडियाबेटिक रिएक्टर हो तो कोई भी हीट यहाँ से इन और आउट नहीं होगा, ठीक है। तो जैसे जैसे हम, अ, ये प्लग फ्लो रिएक्टर में आगे की तरफ प्रोसीड करेंगे, क्या होगा, चूंकि ये रिएक्शन एंडोथर्मिक रिएक्शन है तो हीट कंज्यूम होगी, हीट कंज्यूम होगी तो रिएक्शन मिक्सचर का टेम्परेचर कॉन्टिन्यूसली रिड्यूस होगा। तो temperature profile plug flow reactor में इस टाइप से हमें मिलेगा, ठीक है। अब देखिए कंसंट्रेशन प्रोफाइल, वो भी ए का कंसंट्रेशन कॉन्टिन्यूसली ड्रॉप होगा, ठीक है ना। और नहीं, ये इरिवर्सिबल रिएक्शन था फ्रेंड, सॉरी, ठीक है, मैं रिवर्सिबल रिएक्शन बोल दिया, ये क्वेश्चन में इरिवर्सिबल रिएक्शन था फ्रेंड, सॉरी इसके लिए। तो आपका जो रेट एक्सप्रेशन है वो क्या है, के सी ए, और यहाँ पे सी ए डिक्रीज हो रहा है विद डिस्टेंस। अच्छा, के के बारे में क्या कहेंगे, क्योंकि टेम्परेचर ड्रॉप हो रहा है तो के रेट कांस्टेंट भी ड्रॉप होगा ना, क्योंकि ये आरेनियस लॉ से होता गवर्न होगा ना, के नॉट ई के power minus E A by R T. अगर टेम्परेचर ड्रॉप हुआ तो ये क्वांटिटी ड्रॉप होगी और ये क्वांटिटी ड्रॉप होगी, तो ये पूरा का पूरा निगेटिव पावर है तो ये पूरा का पूरा ड्रॉप होगा, तो रेट कांस्टेंट ड्रॉप होगा। रेट कांस्टेंट ड्रॉप होगा तो आपकी रेट भी ड्रॉप होगी। इसका मतलब मैक्सिमम रेट इनलेट पे होगा और जैसे जैसे हम आगे प्रोसीड करेंगे यहाँ पे मिनिमम रेट आएगा आउटलेट पे, ठीक है। तो ये सारे बी सी डी ये सारे ऑप्शन इनकरेक्ट हो जाएंगे। फोर्थ क्वेश्चन है friends, first order gaseous phase reaction है और वो catalysed by non porous solid है, नॉन पोरस सॉलिड के ऊपर वो रिएक्शन हो रहा है और kinetic rate constant and external mass transfer coefficient is K and K G respectively. The effective rate constant K effective is given by, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ से जो भी नंबर ऑफ मोल्स चलेंगे वो क्या करेंगे, सबसे पहले ये गैस फेज में यहाँ से यहाँ ट्रेवल करेंगे, उसके बाद एक गैस फिल्म बनेगी ना जिसमें कि एक रेसिस्टेंस होगा जिसके थ्रू ये मॉलिक्यूल ए का पास करेगा, फिर ये कैटलिस्ट की सरफेस है और यहाँ पे रिएक्शन होगी। तो यहाँ पे क्या होगा, कंसंट्रेशन का ड्रॉप होगा क्योंकि यहाँ पे डिफ्यूजन हो रहा है। तो इस सी ए नॉट यहाँ का कंसंट्रेशन और कैटलिस्ट के सरफेस का कंसंट्रेशन सी ए एस है, ठीक है। तो जो भी, अ, जो भी ये ए का मॉलिक्यूल डिफ्यूज होके आया, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक, वो सारा का सारा रिएक्ट हो जाएगा स्टीडी स्टेट पे ना। तो स्टीडी स्टेट पे आपका reaction rate is equal to जो डिफ्यूजन से आ रहा है उतना और जो यहाँ कैटलिस्ट के सरफेस पे रिएक्शन हो रही है, ये इक्वल हो जाएगा। फिर यहाँ से हम इन दोनों का यूज करके C A naught minus C A S निकाल लेंगे, तो ये हो जाएगा minus R A by K G, और यहाँ से सी ए एस निकालेंगे तो minus R A by K, ठीक है। हम दोनों को हमने ऐड किया तो ये C A S C X cancel out हो जाएगा, तो यहाँ पे सी ए नॉट बचेगा सिर्फ, ठीक है, यहाँ पे सी ए नॉट बचेगा और माइनस आर ए हमने कॉमन लिया तो one by K G plus one by K यहाँ पे हम अलग से लिख लेंगे। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स माइनस आर ए यहाँ पे हो जाएगा C A naught divided by one plus K G plus one by K, ठीक है। अच्छा, जो ओवरऑल रेट होगी फ्रेंड्स उसमें जो के इफेक्टिव होगा वो दोनों रेसिस्टेंसेस को कंट्रीब्यूट करके होगा ना, external mass transfer and this rate constant का इनवर्स, ठीक है, इंट्रिंसिक रिएक्शन का जो रेसिस्टेंस है उसका, ठीक है। तो इसीलिए हमने इसको फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के फॉर्म में लिखा गया है, लिख दिया है, और यहाँ पे जो के है उसको हमने इफेक्टिव रेट कांस्टेंट लिखा है, और दोनों को कंपेयर करने पे हमें पता चला कि K effective one by K effective is equal to one by K G plus one by K. यहाँ से के इफेक्टिव आप कैलकुलेट करोगे तो के के जी के प्लस के जी, ठीक है ना।
तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा? डी ऑप्शन यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। फिफ्थ क्वेश्चन हम देख लेते हैं friends. For a packed bed reactor presence of long tail in residence time distribution curve is an indication of ideal plug flow, bypass, dead zone, channeling. अब ये हमें बताना है। चलिए इस क्वेश्चन को समझाने में मुझे थोड़ा सा टाइम लगेगा, मैं बहुत ही बेसिक से इसको आपको समझाऊंगा। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन में हम लोग क्या करेंगे, प्लग फ्लो के लिए, ठीक है, प्लग फ्लो के लिए रेजिडेंस टाइम डिस्ट्रीब्यूशन का प्लॉट पहले हम बनाना सीखेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, प्लग फ्लो में ही हम डेड जोन, बाईपास और चैनल लगा के देखेंगे कि किस तरीके का आउटलेट मिलता है, और फिर हम इस क्वेश्चन का आंसर दे देंगे। तो सबसे पहले एक आइडियल प्लग फ्लो लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक वेसल है जिसमें कि वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट वी से वाटर फ्लो कर रहा है, वाटर या कोई भी लिक्विड। मैं एग्जांपल के लिए यहाँ पे वाटर ही लूँगा फ्रेंड्स, ठीक है। इसमें क्या किया जाता है कि एम के जी का एक tracer T is equal to zero पे यहाँ पे इनपुट कराया जाएगा, ठीक है। तो जैसे ही एम के जी का हमने यहाँ पे इनपुट कराया, ये ट्रेसर वाटर में घुलेगा, वाटर में घुल के ये कुछ इस तरीके से ये वाटर में घुलेगा कि ये बिल्कुल एक स्ट्रिप बनाएगा, क्योंकि मिक्सिंग नहीं होगी, मिक्सिंग बिल्कुल अलाउ नहीं है। तो क्या होगा, जैसे ही फर्स्ट यहाँ पे ये ट्रेसर आएगा तो वो पूरे के पूरे किस में घुलेगा, पूरे के पूरे इस डिस्क में घुल जाएगा, है ना। कलरेंट जिसको बोल लीजिए, कलरेंट यहाँ पे लिया गया, तो कलरेंट पूरे के पूरे डिस्क में ऐसे घुल जाएगा, लेकिन ये एक्सियली मिक्स नहीं होगा फ्रेंड्स, मतलब इस डायरेक्शन में और इस डायरेक्शन में कोई मिक्सिंग नहीं है, रेडियली ये मिक्स होगा। प्लग फ्लो का यही तो डेफिनेशन है कि radial mixing is allowed but axial mixing is not allowed. Radial mixing मतलब क्या है, इस डायरेक्शन में, रेडियस के डायरेक्शन में मिक्सिंग हो रही है, ठीक है। तो पूरा का पूरा डेस्क, डिस्क हमारा रेड कलर का हो जाएगा अगर आपने रेड कलरेंट यहाँ पे डाला है। उसके बाद क्या करेंगे फ्रेंड्स, टाइम के साथ क्या होगा, ये डिस्क मूव करेगा, है ना, टाइम के साथ जैसे जैसे टाइम स्पेंड होगा ये मूव करेगा। और आप आउटलेट का कंसंट्रेशन अगर यहाँ मेजर करेंगे तो कुछ टाइम बाद यहाँ पे अभी भी यहाँ पे क्या आ रहा है, वाटर ही आ रहा है, ये डिस्क तो पहुंचा नहीं है, मतलब कलरेंट तो अभी यहाँ पे पहुंचा नहीं है, तो ये पूरा का पूरा कंसंट्रेशन यहाँ से यहाँ तक जीरो रहेगा। जब ये रेजिडेंस टाइम इसका कंप्लीट हो जाएगा या रेसिस्टेंस टाइम, रेजिडेंस टाइम या फिर स्पेस टाइम जब कंप्लीट हो जाएगा तो ये डिस्क यहाँ पे रीच होगा, ठीक है। और यहाँ पे जैसे ही रीच होगा तो कंसंट्रेशन हमें शो अप होगा, तो इसीलिए यहाँ पे बहुत ही high concentration T is equal to tau पे हमें शो अप होगा। उसके बाद यहाँ पे कोई कंसंट्रेशन इधर हमें नहीं रह-, नहीं मिलेगा। इसके बाद भी कंसंट्रेशन जीरो होगा, इसके पहले भी कंसंट्रेशन जीरो रहेगा, और सिर्फ T is equal to tau पे ही हमें बहुत हाई कंसंट्रेशन मिलेगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो इस तरीके से प्लग फ्लो का आप आउटलेट कंसंट्रेशन ड्रॉ कर लिए। अब ईटी कर्व ड्रॉ करना है। जो आउटलेट कंसंट्रेशन है वो डायरेक्टली रिलेटेड होता है किसके, ये कंसंट्रेशन के। बस आपको ई की जगह पे ई, ई जहाँ ई, ई जब आप लिखते हैं तो C upon mass of tracer input divided by volumetric flow rate, इससे हमें डिवाइड कर दें तो ये प्लॉट हमारा ईटी में कन्वर्ट हो जाता है। तो ईटी में इस तरीके से एक इम्पल्स प्लॉट हमें पता चल गया फ्रेंड्स, ठीक है। अब चलिए देख लेते हैं कि बाईपास होने से क्या होगा। बाईपास में क्या करेंगे फ्रेंड्स कि यहाँ से एक स्ट्रीम ले आएंगे और यहाँ पे हम आउटलेट पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब फ्रेंड्स क्या करिए कि इसमें एक ट्रेसर एम ग्राम का इनपुट कराइए, ठीक है। अब हम इनपुट कराएंगे और यहाँ पे आउटलेट का कंसंट्रेशन मेजर करेंगे, ठीक है। तो T is equal to zero पे जैसे ही हमने एम ग्राम यहाँ पे इनपुट कराया तो ये एम ग्राम टू पार्ट्स में डिवाइड हो गया, एक तो इधर आएगा और दूसरा इधर चला जाएगा, एम डैश इधर और एम डबल डैश इधर, मतलब डिफरेंट डिफरेंट ग्राम का ट्रेसर यहाँ पे और यहाँ पे दो स्ट्रीम में डिवाइड हो जाएगा फ्रेंड्स। और फिर क्या होगा, ये जो करंट है या ट्रेसर ट्रेवल करके बाईपास से यहाँ पे हमारा शो अप होगा, ठीक है। और ये वाला जो स्ट्रीम है इसमें जो ट्रेसर आया है वो भी अपना ऐसे ऐसे ट्रेवल करके यहाँ पे आउटलेट पे शो अप करेगा। तो जो ये वाली स्ट्रीम है इसकी वजह से सिमिलर इवेंट होगा कि टाउ टाइम पे एक इम्पल्स शो होगा, ठीक है। और ये बाईपास स्ट्रीम से क्या होगा फ्रेंड्स, बाईपास स्ट्रीम से क्या होगा कि t is equal to zero पे ही एक इम्पल्स आएगा, ठीक है। T is equal to zero पे ही एक इम्पल्स आएगा फ्रेंड्स, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये जो बाईपास स्ट्रीम का, अ, रेजिडेंस टाइम है वो बहुत कम है कंपेयर टू ये प्लग फ्लो, क्योंकि ये देखिए प्लग फ्लो एक बड़ा सा रिएक्टर होगा, इसका वॉल्यूम काफ़ी हाई होगा, और ये तो सिंपली एक पाइप है ना फ्रेंड्स, सिंपली एक बहुत थिन पाइप है। तो, अ, आइडियली हम अज्यूम करते हैं कि t is equal to zero पे ही ये स्ट्रीम में जो करंट होगा वो यहाँ से यहाँ पहुँच जाएगा। इसका जो, अ, अ, क्या बोलते हैं ट्रांसपोर्टेशन लैग है बिल्कुल इसका जीरो है।
ये आइडियल केस में होगा। और नॉन आइडियल के केस में क्या होगा कि कुछ टाइम बाद जब ये, ये वाला ट्रेसर यहाँ से ट्रैवल करते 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 यहाँ तक पहुँचा, मान लीजिए उसको इतना टाइम लगा, तो यहाँ पे एक इम्पल्स जनरेट होगी, यहाँ पे एक इम्पल्स जनरेट होगी, समझ गए। तो हमें क्वेश्चन में पूछा गया था कि लॉन्ग टेल होना चाहिए, तो क्या ये, अ, जो ग्राफ है ईटी का, सेम सीटी वाला ग्राफ भी ईटी का भी ग्राफ बनेगा ना यहाँ पे सेम, तो क्या इस ग्राफ में कोई लॉन्ग टेल है? लॉन्ग टेल का मतलब कुछ इस टाइप से फ्रेंड्स, समझ गए कि, कि बहुत टाइम तक, बहुत टाइम तक ये लॉन्ग टेल का मतलब होता है इस टाइप का अगर रेजिडेंस टाइम हो तो मतलब बहुत ज़्यादा टाइम पे भी कुछ ना कुछ हल थोड़ा सा ही लेकिन कंसंट्रेशन शो अप होता रहे तो उसको हम लॉन्ग टेल बोलते हैं। तो इसका मतलब बाईपास तो बिल्कुल ही नहीं होगा। दूसरा है फ्रेंड्स चैनलिंग, दूसरा है चैनलिंग। चैनलिंग में क्या होता है ना कि एक पाथ बन जाता है, एक सेकेंडरी पाथ बन जाता है। मान लीजिए कुछ इस टाइप से एक पाथ बन गया, ठीक है, ठीक है। तो अगर हमने ट्रेसर इनपुट कराया यहाँ पे तो ट्रेसर क्या होगा, प्लग में भी जा सकता है और इस पाथ के थ्रू भी रिएक्टर के अंदर से ये जा सकता है, ठीक है, ऐसे होते हुए। तो क्या होगा कि जो ट्रेसर प्लग फ्लो से पास हो रहा है वो तो सेम टाउ इम्पल्स देगा, उसके अलावा जो इस चैनल में या इस पाथ से जो ट्रेसर पास किया है वो भी एक इम्पल्स देगा, ठीक है। तो चैनल जरूरी नहीं है कि ज़्यादा रेजिडेंस टाइम का ही होता है, हो सकता है इधर भी एक इम्पल्स दे, ठीक है। तो ईटी प्लॉट में भी सिमिलर ही इम्पल्स आएगा चैनल की वजह से। तो क्या ये लॉन्ग टेल टाइप का प्लॉट है? जी नहीं, तो ये भी हमारा सॉल्यूशन नहीं होगा। और आइडियल प्लग फ्लो में भी तो लॉन्ग टेल है नहीं, तो किसी में भी ए बी डी तीनों में भी लॉन्ग टेल नहीं मिलेगा। तो लॉन्ग टेल किस में मिलेगा? डेड जोन में मिलेगा फ्रेंड्स। अब देखते हैं कि ये कैसे पॉसिबल है। अब यहाँ पे हमने ट्रेसर इनलेट कराया, ठीक है, इनलेट कराया, ट्रेसर यहाँ से ट्रेवल करेगा, ट्रेवल करेगा, ऐसे डिस्क टाइप से ट्रेवल करेगा और टाउ टाइम के बाद एक इम्पल्स देगा फ्रेंड्स यहाँ पे, ठीक है। अच्छा, अब क्या करेंगे ना फ्रेंड्स, जैसे कि जब ये डिस्क यहाँ पे आया, ठीक है, जब डिस्क आया, अच्छा मैं एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे आइडियल प्लग फ्लो लिया हूँ, आप मिक्स्ड फ्लो रिएक्टर भी लेके एनालिसिस कर सकते हैं, ठीक है, कोई प्रॉब्लम उसमें नहीं होगी, आप एनालिसिस कर सकते हैं।
तो ये वाला डिस्क ट्रेवल कर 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 करके यहाँ आया तो क्या होगा, डेड जोन क्या होता है कि रिएक्टर के अंदर ही एक ऐसा छोटा सा वॉल्यूम रहता है जिस जो जिसमें कि कोई रिएक्शन नहीं होती है, वहाँ तक रिएक्टेंट ज़्यादातर चांसेस रहता है कि पहुँचता ही नहीं है। लेकिन सपोज करिए कि क्या हुआ कि इस डेड जोन में कोई ट्रेसर यहाँ पे फंस गया, कुछ अमाउंट, ठीक है, कुछ अमाउंट फंस गया यहाँ पे, यहाँ से ट्रेसर आके छोटे से वॉल्यूम में फंस गया। तो सेम इसका जो नेचर होगा अभी भी क्या होगा कि टाउ टाइम पे इम्पल्स तो आएगा ही, लेकिन वाटर तो कॉन्टिन्यूसली यहाँ पे फ्लो हो रहा है ना फ्रेंड्स। तो क्या होगा कि ये जो डेड जोन है, डेड जोन से ये जो ट्रेसर है निकल निकल के आउटलेट पे कुछ ना कुछ कंसंट्रेशन देता रहेगा टाइम के साथ, ठीक है, ऐसे निकल निकल के कुछ ना कुछ कंसंट्रेशन यहाँ पे देता रहेगा। तो इधर से हम देखेंगे तो इस टाइप से इसका प्लॉट बनेगा कि टाउ पे इम्पल्स रहेगा और काफ़ी टाइम बाद ये थोड़ा थोड़ा कंसंट्रेशन आउटलेट पे बना रहेगा, क्योंकि ये डेड जोन में आपका ट्रेसर फंसा हुआ था वो धीरे धीरे टाइम के साथ निकलेगा और कंप्लीटली यहाँ से पूरा ट्रेसर निकलने में कितना टाइम लग जाएगा, इनफाइनाइट टाइम लगेगा ना, क्योंकि कोई ना कोई फंसा हो सकता है रह जाए, तो बहुत ही लॉन्ग टेल बनेगा अगर डेड जोन रहेगा फ्रेंड्स। तो I hope ये एक्सप्लेनेशन आपको समझ में आया होगा। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप अपने फ्रेंड्स के बीच में भी शेयर करिए, ठीक है, उनको बताइए कि ये गेट प्रीवियस ईयर का ऐसा सीरीज ये इस चैनल पे आप देख सकते हैं, ठीक है। और फ्रेंड्स अगर इस चैनल को आपने सपोर्ट किया तो हम लोग बेसिक कंसेप्ट क्लियरिंग का भी क्लास स्टार्ट कर देंगे जल्दी ही, ठीक है। सिक्स्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे एक प्लग फ्लो रिएक्टर में गैस फेज रिएक्शन हो रही है, A plus point five B gives C, ठीक है। तो जब भी गैस फेज रिएक्शन हो ना फ्रेंड्स, तो आपको स्टोइकियोमेट्री जरूर चेंज चेक करनी चाहिए, क्योंकि क्या होता है कि स्टोइकियोमेट्री के ही अकॉर्डिंग डेंसिटी भी चेंज होने लगता है। देखिए यहाँ पे 1.5 टोटल मोल अगर हम लें, ए का 1 मोल और पॉइंट बी का 0.5 मोल, तो सी 1 मोल बनेगा, मतलब 1.5 टोटल मोल से 1 मोल बन गया, मतलब नंबर ऑफ मोल चेंज हो रहे हैं। तो number of change, number of mole change हो रहे हैं विथ कन्वर्जन, इसका मतलब क्या हो गया कि डेंसिटी रिएक्शन का चेंज होगा। तो ऐसे केस में आपको एक्सपेंशन फैक्टर का यूज करना पड़ेगा, ठीक है। रिएक्टर में फीडिंग की जा रही है 300 केल्विन पे, ठीक है, और 1 ये रिएक्टर के अलोंग वन मीटर लेंथ पे, ठीक है, कंसंट्रेशन हमारा सी ए है और वहाँ पे टेम्परेचर 360 केल्विन है, ठीक है। और प्रेशर ड्रॉप नेग्लिजिबल है, मतलब यहाँ पे भी जो प्रेशर है वही या इस पॉइंट का भी प्रेशर है फ्रेंड्स, ठीक है। और आइडियल गैस अज्यूम किया जा रहा है रिएक्शन मिक्सचर को, तो हमें सी ए नॉट और सी ए, सी ए नॉट यहाँ का कंसंट्रेशन, सी ए वन मीटर पे जो कंसंट्रेशन है, इसमें रिलेशन फाइंड आउट करना है विद कन्वर्जन फ्रेंड्स, ठीक है। अच्छा देखिए जो कंसंट्रेशन है फ्रेंड्स उसको हम क्या लिख सकते हैं, number of moles of A upon volume, ठीक है। नंबर ऑफ मोल्स को हम कन्वर्जन के फॉर्म में लिखेंगे तो N A naught one minus X और वॉल्यूम को V naught one plus E A X हम लिख सकते हैं, है ना। अच्छा, ई ए हमें फाइंड आउट कैसे कर, करना होता है, हमेशा हम स्टोइकियोमेट्री से फाइंड आउट करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे रिएक्शन लिख लिया और क्वेश्चन में हमें दिया गया था कि ए और बी हमें जो इनिशियली लिया है हमने वो स्टोइकियोमेट्रिक रेशियो में लिया गया है। तो ये अगर ए मोल लिया गया ए का बेसिस अगर हम लेते हैं तो बी कितना मोल लिया जाएगा, ए बाई टू, और जब रिएक्शन कंप्लीट होगी तो ये भी जीरो, ये भी जीरो और सी बन जाएगा ए मोल, ठीक है। अब हम ये इक्वेशन यूज करेंगे लीनियर एक्सपेंशन फैक्टर वाला, ठीक है। तो V by we not कितना हो जाएगा, A upon one point five A final mole upon initial mole. तो फाइनल मोल यहाँ पे ए था, इनिशियल 1.5 मोल था, तो ये one plus E A X से 100% कन्वर्जन है, इसलिए हमने एक्स ए को 1 रख दिया। तो यहाँ से हमारा आ गया E A minus point three three three, ठीक है। अच्छा, अब देखिए हमने यहाँ पे देखा कि टेम्परेचर भी फ्रेंड्स चे-, चेंज कर रहा है इस रिएक्शन मिक्सचर का। तो जब भी गैसियस रिएक्टेंट्स हों और टेम्परेचर चेंज होगा तो P V is equal to N R T से देखिए P is equal to C R T होगा कि नहीं होगा, इसका मतलब concentration is proportional to one by T. तो टेम्परेचर भी कंसंट्रेशन को क्या करेगा, चेंज करेगा, ठीक है ना। तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, इसीलिए हमने सी ए को सी ए और पे जो कंसंट्रेशन आया इस फॉर्मूले में वहाँ पे हमें टी का डिवीजन करना पड़ेगा क्योंकि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, और टी नॉट से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ये लेवेंस्पील की बुक में है, आप, अ, चैप्टर नंबर 4 में जाके देखिए ये फॉर्मूला है। Not even this, you can add pressure factor also.
Pressure upon initial pressure P naught, ये भी फैक्टर यहाँ पे ऐड होगा अगर प्रेशर भी वेरी होता फ्रेंड्स तब। लेकिन इस क्वेश्चन में हमारा दिया गया है कि, अ, प्रेशर ड्रॉप नेग्लिजिबल है, ठीक है। तो हम टेम्परेचर्स को रखेंगे, टी नॉट इनिशियली 300 था और टी 360 था फ्रेंड्स, ठीक है। तो यहाँ से हमारा कंसंट्रेशन आ गया point eight three one minus x upon one minus point three three x friends, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा? ये सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। सेवेंथ क्वेश्चन है friends, a second order liquid phase reaction A to B is carried on mean mix flow reactor operated in semi batch mode, ठीक है, विद नो एग्जिट स्ट्रीम। तो देखिए यहाँ पे हमने एक मिक्स फ्लो रिएक्टर ड्रॉ किया है, इनलेट यहाँ से ड्रॉ किया, यहाँ पे कोई आउटलेट नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। अब देखिए रिएक्टेंट ए जो है उसका कंसंट्रेशन सी ए एफ है एट द इनलेट, ठीक है, और वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट रिएक्टेंट का एफ है। तो the volume of reacting mixture is V and density of the liquid mixture is constant. Density mixture का कांस्टेंट है और वॉल्यूम वी है। तो the mass balance of A is, A का मास बैलेंस हमारा कितना होगा? तो ये इजी सा क्वेश्चन है, ये ज़्यादा कठिन क्वेश्चन नहीं है। मुझे लगा कि इसमें कन्वर्जन और, और भी चीज़ें पूछ-, पूछेगा तो वो ज़्यादा कठिन हो जाता फ्रेंड्स, ठीक है। सिंपली मास बैलेंस करना तो बहुत ही आसान है। हालांकि एक क्वेश्चन पूछा है एट प्रीवियस ईयर में किसी शायद 2008 या किसी में, उसमें आपको फाइनल कन्वर्जन भी बताना था, तो उसमें थोड़ा सा कैलकुलेशन ज़्यादा रहेगा। तो चलिए जो इन ये लोग ये पूछ रहे हैं वही हम लोग सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हम मटेरियल बैलेंस करेंगे ए का, ठीक है। तो in minus out is equal to accumulation plus disappearance. Inlet कितना है friends, volumetric flow rate F है और inlet concentration C A F है, आउटलेट तो यहाँ पे कुछ है नहीं, ठीक है। और एक्यूमुलेशन कितना होगा फ्रेंड्स, देखिए नंबर ऑफ मोल्स इस रिएक्टर में कितने होंगे, C A concentration of A into volume of reaction mixture ना, तो सी ए इंटू वी, ठीक है। और डी बाई डी टी तो है ही चेंज एक्यूमुलेशन का टर्म। और डिसअपियरेंस कितना है, rate of reaction minus R A into V, ये हो जाएगा आपका रेट ऑफ रिएक्शन। तो ये इसी रेट से ए हमारा डिसअपियर होगा, ठीक है। अब देखिए सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन था तो हमने माइनस आर ए की जगह पे के सी ए स्क्वायर पुट कर दिया, ठीक है। और यहाँ से आप देखोगे तो simply D C V by D T को हमें निकालना है, तो F C F minus K C A square V आ गया और डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है।
एट्थ क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स। इसमें isothermal second order aqueous phase reaction A to B given है, ठीक है। हमें फाइंड आउट करना है ratio of time required for 90% conversion to time required for 45% conversion, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, रेट एक्सप्रेशन सबसे पहले लिखेंगे, minus D C A by D T is equal to K C A का होल स्क्वायर। सी ए को हम इधर लाएंगे, डी टी को इधर लाएंगे, इंटीग्रेट करेंगे। T is equal to zero पे कंसंट्रेशन सी ए नॉट है, T is equal to time T पे कंसंट्रेशन सी ए है। हमने जब इंटीग्रेट किया तो हमारा ये एक्सप्रेशन आया। अब हम जो भी कंडीशंस दी गई हैं 90% कन्वर्जन और 45% कन्वर्जन, वो हम यहाँ पे पुट करेंगे। तो 90% जब कन्वर्जन है तो यहाँ पे सी ए हमारा आ गया point one C A naught, ठीक है। और जो भी हमने एक्सप्रेशन फाइंड आउट किया था उसमें हमने ये पुट किया, तो यहाँ से हमारा ये रिलेशन आ गया nine is equal to C A naught K T ninety, ठीक है। 45% कन्वर्जन के लिए हमारा सी ए कितना आ जाएगा, point five five C A naught, ठीक है ना। अब देखिए हम point five five C A naught इस इक्वेशन में पुट करेंगे तो हमारा यहाँ से टी फोर्टी फाइव का रिलेशन वाला इक्वेशन आ जाएगा, ठीक है। और हम इन दोनों एक्सप्रेशन को डिवाइड करेंगे तो हमारा T ninety by T forty five आ जाएगा इलेवन फ्रेंड्स, ठीक है। सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नाइन्थ क्वेश्चन हम देख लेते हैं। ये isothermal aqueous phase reversible reaction यहाँ पे हमें दिया गया है, P is converting into R, ठीक है। और ये रिएक्शन मिक्स्ड फ्लो रिएक्टर में हो रहा है फ्रेंड्स, ठीक है। और रेट एक्सप्रेशन हमें यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। तो हमें फाइंड आउट करना है residence time required in hours for 40% conversion of P, ठीक है। तो कोई मुश्किल नहीं है फ्रेंड्स, रेजिडेंस टाइम हमसे पूछा गया है। और स्टोइकियोमेट्री देखिए इस, इस क्वेश्चन में P is equal to R, मतलब ये कांस्टेंट डेंसिटी का रिएक्शन मिक्सचर होगा ना, क्योंकि स्टोइकियोमेट्री चेंज नहीं हो रही है। इसके अलावा फ्रेंड्स इसमें एक्वस फेज भी दिया होता है, जहां भी एक्वस फेज या लिक्विड फेज रहेगा वो जनरली वो कांस्टेंट डेंसिटी का ही क्वेश्चन, अ, रहेगा फ्रेंड्स, ठीक है। कांस्टेंट डेंसिटी का ही रिएक्शन मिक्सचर रहेगा, तो आपको, अ, एक्सपेंशन फैक्टर का कंसीडर करने का जरूरत नहीं है, ठीक है। और जब भी ऐसा होता है कि कांस्टेंट डेंसिटी हो तो आपका स्पेस टाइम और रेजिडेंस टाइम दोनों इक्वल हो जाता है। तो हमने सिंपली परफॉर्मेंस इक्वेशन लिख-, लिखना है मिक्स्ड फ्लो रिएक्टर का, वो कितना है C P naught minus C P by R P, ठीक है, माइनस आर पी। तो यहाँ पे जब हमने पुट किया ठीक है। तो हम क्या करेंगे, देखिए इसमें दो वेरिएबल आ गया, C P and C R friends. तो जब भी हमें रिवर्सिबल रिएक्शन को हम रेट एक्सप्रेशन लिखते हैं तो हमें दो वेरिएबल आते हैं, तो उसको कन्वर्ट करने के लिए हमें सिंपली इसको कन्वर्जन के फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं ताकि हमें केवल एक ही वेरिएबल से डील करना पड़े, ठीक है। उसके लिए हमने इनिशियल कंसंट्रेशन पी का सी पी नॉट रखा है, time is equal T is equal to T पे ये हो जाएगा C P naught one minus X P का कंसंट्रेशन और आर का कंसंट्रेशन हो जाएगा एक्स पी नॉट फ्रेंड्स, ठीक है। अब देखिए सी पी यहाँ पे रखिए तो ये हो जाएगा C P naught one minus X से और सी पी और सी आर, ठीक है, यहाँ पे रख दीजिए, सी पी नॉट एक दूसरे से कैंसिल आउट हो जाएगा, तो सिंपली टाउ हमारा आ जाएगा X upon point five one minus X minus point one two five X friends, ठीक है। अब हमारा दिया गया था क्वेश्चन में कि फोर्टी परसेंट कन्वर्जन है, तो एक्स की जगह पे हमने पॉइंट फोर रखा तो हमें स्पेस टाइम या रेजिडेंस टाइम वन पॉइंट सिक्स आ गया फ्रेंड्स। ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इसको हम लोग चलिए देखते हैं स्टेप वाइज, ठीक है। एक पॉल्यूटेंट है पी और वो डिग्रेड कर रहा है फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स से, ठीक है, और इनलेट पे उसका concentration two mole per metre cube है और वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट इसका one metre cube per hour है और मिक्स्ड फ्लो रिएक्टर में इसको ट्रीट किया जाता है और वॉल्यूम we required है इसके कंसंट्रेशन को two kilo mole per metre cube से point five kilo mole per metre cube convert करने में, ठीक है। अब सेकेंड सिचुएशन में क्या किया जाता है फ्रेंड्स कि इनलेट के कंसंट्रेशन को डबल कर दिया जाता है, मतलब फोर, और वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट को ट्रिपल कर दिया जाता है, मतलब थ्री कर दिया जाता है, ठीक है। तो if pollutant level is to brought down to the same level of point five kilomole per metre cube, the volume of mixed flow reactor should be increased by the factor, ठीक है। आउटलेट पे कंसंट्रेशन अभी भी उतना ही हमें चाहिए पॉइंट फाइव, तो ये जो we dash है वो किस फैक्टर से इस वाले वी से इंक्रीज करना पड़ेगा वो हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा, ठीक है। तो दोनों ही रिएक्टर के लिए हम परफॉर्मेंस इक्वेशन लिखेंगे, ठीक है। परफॉर्मेंस इक्वेशन सिंपली क्या हो जाएगा, V by volumetric flow rate, यहाँ पे C A naught minus C A upon K C A, ठीक है। और सिमिलरली अगर इस वाले रिएक्टर के लिए लिखें तो ये हो जाएगा वी डैश बाई ये वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट का डैश भी यहाँ पे हमने लिख दिया, क्योंकि यहाँ पे ये चेंज कर रहा है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे C A naught minus C A K C A हमने पुट कर दिया, ठीक है। अब देखिए सी ए नॉट यहाँ पे फोर है, सी ए पॉइंट फाइव है, ये सब पुट किया तो हमें इधर आ गया सेवन बाई के। और यहाँ पे भी हमारा सी ए नॉट टू है, सी ए फाइव है, हमने पुट किया तो ये आ गया थ्री बाई के, ठीक है। तो V volumetric flow rate one है, इसका भी मल्टीप्लाई कर देंगे तो वी हमारा आ गया थ्री बाई के फर्स्ट वाले केस में। सेकेंड वाले केस में क्या होगा फ्रेंड्स कि वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट थ्री है, थ्री हमने पुट किया तो we dash आ गया ट्वेंटी वन बाई के। तो देखिए ये जो we dash है कितने टाइम्स इस वी से ज़्यादा है, तो देखेंगे सेवन टाइम्स ज़्यादा है फ्रेंड्स, ठीक है, सेवन टाइम्स ज़्यादा है। तो सेवन के फैक्टर से हमें इंक्रीज करना पड़ेगा। यहाँ पे ऑप्शन ए हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा फ्रेंड्स। इस क्वेश्चन में फ्रेंड्स हम देखते हैं कि एक रिवर्सिबल एक्सोथर्मिक रिएक्शन हो रहा है एक प्लग फ्लो रिएक्टर में, ठीक है। तो maximum and minimum permissible temperature are T max and T min, ये हमें गिवन है कि इससे ज़्यादा टेम्परेचर नहीं करना है और इससे कम टेम्परेचर भी नहीं करना है। तो which one of the following temperature profile will required for the shortest residence time to achieve the desired conversion. चलिए इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। तो देखिए शॉर्टेस्ट रेजिडेंस टाइम का मतलब है फ्रेंड्स कि short minimum volume required simply, ठीक है, मिनिमम वॉल्यूम रिक्वायर्ड। और मिनिमम वॉल्यूम कब रिक्वायर्ड होगा, जब हम रेट को मैक्सिमाइज कर सकें। और रेट को मैक्सिमाइज करने के लिए फ्रेंड्स एक्सोथर्मिक रिएक्शन में हमें ऑप्टिमम टेम्परेचर प्रोग्रेशन को फॉलो करना पड़ता है, ठीक है। ये कन्वर्जन वर्सेस टेम्परेचर का प्लॉट मैं कर रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पे ये कांस्टेंट रेट के लिए ग्रीन लाइन से कांस्टेंट रेट वाली लाइंस हैं, ठीक है। तो जिस कन्वर्जन पे ये रेट मैक्सिमाइज होता है ना फ्रेंड्स, उन सारे पॉइंट्स को मिलाने पे हमारा ऑप्टिमम टेम्परेचर प्रोग्रेशन आता है, ठीक है। ये लेवेंस्पील में दिया भी गया है नॉन आइसोथर्मल रिएक्शन में, आप जाके देख लीजिए, वहाँ पे चेक भी करिए कि ऑप्टिमम टेम्परेचर प्रोग्रेशन क्या है। तो हम क्या करते हैं कि हाई टेम्परेचर से शुरू करते हैं और इस तरीके से धीरे धीरे टेम्परेचर को लो करते जाते हैं। हम ऐसे लो करते हैं कि हमारा किसी गिवन कन्वर्जन पे रेट हमेशा मैक्सिमम हो, ठीक है। क्योंकि क्या होता है फ्रेंड्स, एक्सोथर्मिक रिएक्शन में जैसे जैसे टेम्परेचर आप बढ़ाएंगे तो ये, ये जो वाइट कलर से ड्रॉ किया है ये मैंने इक्विलिब्रियम कन्वर्जन ड्रॉ किया है, तो इक्विलिब्रियम कन्वर्जन कॉन्टिन्यूसली रिड्यूस होगा। तो अगर आप देखिए टेम्परेचर हाई करेंगे, जैसे कि अगर मान लीजिए ग्रीन वाली जो लाइन है ना वो रेट ऑफ रिएक्शन है, कांस्टेंट रेट ऑफ रिएक्शन, तो मान लीजिए आर ए यहाँ पे वन है तो यहाँ पे टू होगा, यहाँ पे फाइव होगा, तो इधर इस साइड में रेट ऑफ रिएक्शन हाई है, मतलब अगर हमने हाई टेम्परेचर रखा तो रेट ऑफ रिएक्शन तो हमें हाई मिला, लेकिन फ्रेंड्स इक्विलिब्रियम कन्वर्जन यहाँ पे कॉन्टिन्यूसली रिड्यूस हो रहा है, तो एक सर्टेन इक्विलिब्रियम के बाद और ज़्यादा हम, अ, कन्वर्जन अचीव नहीं कर सकते। जैसे कि मान लीजिए अगर इस टेम्परेचर पे रहें तो मैक्सिमम कन्वर्जन हमारा इतना होगा, इसके बाद ये इक्विलिब्रियम आ जाएगा, उसके बाद कन्वर्जन नहीं होगा। तो इस, इसी टेम्परेचर पे आपको रिएक्टर को पूरा ऑपरेट करना पड़े तो आपका फाइनल कन्वर्जन यही रहेगा, ठीक है। तो कन्वर्जन बढ़ाने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें, ये टेम्परेचर को कॉन्टिन्यूसली रिड्यूस करना पड़ेगा। लेकिन हम टेम्परेचर को ऐसे वाइजली रिड्यूस करेंगे कि रेट हमारा मैक्सिमम हो, ठीक है, फॉर गिवन कन्वर्जन फ्रेंड्स। तो इस तरीके से ये प्रोफाइल आता है कि एक मैक्सिमम टेम्परेचर से हमें मिनिमम टेम्परेचर तक जाना होता है, ठीक है। तो देखिए कौन से ऑप्शन में मैक्सिमम टेम्परेचर से मिनिमम टेम्परेचर गया है, तो देखिए ऑप्शन बी में हमारा मैक्सिमम टेम्परेचर से मिनिमम टेम्परेचर यहाँ पे गया है, जैसे जैसे हम प्लग फ्लो में आगे की तरफ बढ़ेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। ये लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स इस lecture का। इसमें irreversible aqueous phase reaction A plus B is converting into P हमें दिया गया है, ठीक है। और ये एडियाबैटिक मिक्स फ्लो रिएक्टर में हो रहा है, ठीक है। और फीड जो है वो फोर किलोमोल पर मीटर क्यूब ए और बी ईच है, और हमें जो वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट है ए बी का वो है eight metre cube per hour, ठीक है। और आउटलेट टेम्परेचर है इसका three ninety. Then what is maximum feed inlet temperature allowed, यहाँ पे जो टी है वो मैक्सिमम कितना हो सकता है कि ये थ्री नाइन्टी से ज़्यादा न हो फ्रेंड्स। तो ऐसा हमें करने के लिए क्या अजम्पशन मानना पड़ेगा, अजम्पशन क्या मतलब हमें क्या डिसाइड करना पड़ेगा फ्रेंड्स कि कन्वर्जन इस रिएक्टर के अंदर अगर 100% है तो मैक्सिमम हीट जनरेट होगी, और मैक्सिमम हीट जनरेट होगी तो ये मैक्सिमम टेम्परेचर पे रीच करेगा। तो अगर मैक्सिमम अलाउड टेम्परेचर ये इनलेट हमें फाइंड आउट करना है तो यहाँ पे हीट प्रोड्यूस को भी हमें मैक्सिमाइज करके ही देखना पड़ेगा, ठीक है। सपोज करिए आपने कैलकुलेट किया पॉइंट सेवेंटी परसेंट कन्वर्जन के लिए और गलती से क्या हो गया हंड्रेड, अ, नाइन्टी परसेंट कन्वर्जन हो गया, तो हीट ज़्यादा प्रोड्यूस हो गई, हीट ज़्यादा प्रोड्यूस हो गई तो ये टेम्परेचर क्रॉस कर जाएगा 390 को। इसलिए हमें 100% कन्वर्जन पे, ए, इसको अज्यूम करना पड़ेगा कि ये रिएक्शन होगी, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा हमें डेटा ये दिया है कि 50 किलो जूल पर मोल, ठीक है, ये है हीट ऑफ रिएक्शन, और डेंसिटी रिएक्शन मिक्सचर का डेंसिटी 1000 के जी पर मीटर क्यूब है, और specific heat of reacting mixture हमें दिया है 2 kilo joule per K G kelvin. The above data can be assume to be independent of composition and temperature. Composition और टेम्परेचर पे ये चेंज नहीं हो रहा है फ्रेंड्स। क्या आपका हीट ऑफ रिएक्शन और हीट कैपेसिटी ये दोनों ही चेंज नहीं हो रहा है कंपोजिशन और टेम्परेचर के साथ, ठीक है। तो सबसे पहले हम इस क्वेश्चन को फ्रेंड्स फॉर्मूला बेस्ड, जो कि इलेवन स्पील में फॉर्मूला हमें गिवन है ना, ये वाला x is equal to C P delta T by delta H R two, उसके बेसिस पे सॉल्व करेंगे, ठीक है, क्योंकि उससे बहुत आसानी से सॉल्व हो जाता है, ठीक है। उसके बाद हम बेसिक से भी एनर्जी बैलेंस से इसको सॉल्व करेंगे। जो भी आपको एक्सप्लेनेशन अच्छा लगे, लगेगा वो आप जो है हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि आपको, अ, फॉर्मूले से सॉ-, सॉल्व करना ज़्यादा इजी लगता है कि बेसिक हीट बैलेंस से क्वेश्चन को सॉल्व करना इजी लगता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम फार्मूला बेसिस पे सॉल्व करेंगे। उसमें क्या है फ्रेंड्स कि कन्वर्जन इज इक्वल टू है minus heat required to raise reactant temperature to T two, ठीक है, जो आउटलेट टेम्परेचर है T two, and heat of reaction at temperature T two. अच्छा, ये हीट ऑफ रिएक्शन भी पर मोल है और ये heat required to raise reactant temperature per mole of feed है, ये दोनों पर मोल में ही है फ्रेंड्स, ठीक है। तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो कि हीट ऑफ रिएक्शन हमें पर मोल तो ऑलरेडी दिया ही है, देखिए 50 किलो जूल पर मोल ऑलरेडी गिवन है। अब हम देखते हैं कि फीड में पर मोल कितना हीट हमें देना पड़ेगा ताकि वो उसका टेम्परेचर 390 हो जाए इनिशियल टेम्परेचर टी से। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, सी पी डेल्टा टी करना पड़ेगा, ठीक है। अब सी पी कितना है रिएक्शन मिक्सचर का वो हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो हीट कैपेसिटी है ए का, ठीक है, वो हमें 2 किलो जूल पर केजी पर केल्विन दिया गया है। एक्चुअली वो ए का हीट कैपेसिटी नहीं दिया गया है, वो रिएक्शन का मिक्सचर का हीट कैपेसिटी दिया गया है friends. A plus B is P, तो ये रिएक्शन मिक्सचर का हीट कैपेसिटी दिया गया है, और जो कि बोला जा रहा है कि independent of composition and temperature, तो कंपोजिशन से ये इंडिपेंडेंट है। इसका मतलब अगर कन्वर्जन 100% है तो जो रिएक्शन मिक्सचर में क्या होगा, सिर्फ पी होगा ना, तो पी का हीट कैपेसिटी सी पी पी कितना हो जाएगा, 2 किलो जूल पर के जी। अच्छा, जब कन्वर्जन 0 है तो इसमें क्या होगा, ए एंड बी होगा, और ए बी का जो सी पी होगा वो भी आपका 2 किलो जूल पर के जी होगा सी पी। मतलब ए का, बी का और पी का तीनों का हीट कैपेसिटी इक्वल है, तभी तो आपका, अ, रिएक्शन मिक्सचर का, अ, heat capacity with composition change नहीं करेगा, ठीक है। आप समझ गए इस बात को कि ए का, बी का और पी का तीनों का हीट कैपेसिटी सेम है फ्रेंड्स, ठीक है। तो गिवन है हमारा heat capacity kilo joule पर केजी में, और यहाँ पे जो फॉर्मूला है इसमें ये हीट कैपेसिटी फ्रेंड्स यूज होता है किसके लिए, हम्म, ये होता है पर मोल में। तो हमें पहले मोल में कन्वर्ट करना पड़ेगा, उसके लिए हमें ए का हीट कैपेसिटी हम पहले निकालेंगे। तो ए का हीट कैपेसिटी कितना है, 2 किलो जूल पर केजी पर केल्विन। हमें निकालना है कि किलो जूल पर मोल पर केल्विन, तो यहाँ पे सी पी ए हमें निकालना है जिसमें कि मोल की यूनिट में हो, ठीक है। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा फ्रेंड्स, देखिए ए यहाँ पे four, four kilo mole, mole पर मीटर क्यूब से फीड किया जा रहा है, और वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट यहाँ पे 8 है। इसका मतलब अगर इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दें, ये 4 और ये 8, तो आपको क्या मिल जाएगा, 4000 इंटू एट और metre cube metre cube subtract हो जाएगा, तो ये आ जाएगा kilo mole per hour simply, ठीक है, किलो मोल पर आवर।
नहीं सॉरी फ्रेंड्स, हम्म, ये देखिए 4 किलो मोल पर मीटर क्यूब है, है ना, और डेंसिटी हमें दिया गया है 1000, तो 1000 और ये 4 मल्टीप्लाई, अ, डिवाइड कर दीजिए, ठीक है, 1000 केजी पर मीटर क्यूब हमें गिवन है और यहाँ पे गिवन है 4 किलो मोल पर मीटर क्यूब, दोनों को डिवाइड कर देंगे तो 1000 बाई 4 केजी पर किलो मोल, ठीक है, ये हमारा आ जाएगा ना, दोनों को डिवाइड करें metre cube metre cube cancel out हो जाएगा, मतलब conversion of KG into kilo mole हमें यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। तो हो ये हम ये मोल की जगह पे यहाँ पे देखिए इनलेट पे ये हो जाएगा four by thousand kilo mole पर के जी सिंपली, और किलो मोल को मोल में कन्वर्ट कर लेंगे तो ये कन्वर्जन हमें आ जाएगा कि ए इनलेट पे होगा 4 मोल पर के जी, तो यहाँ पे 1 के जी की जगह पे हम 4 मोल सिंपली पुट कर देंगे यहाँ पे, ठीक है। तो ये यहाँ से सी पी आ जाएगा, देखिए के जी के जी कट जाएगा, मोल मोल कट जाएगा, केल्विन केल्विन कट जाएगा, तो सी पी ए हमारा आ जाएगा 0.5 फ्रेंड्स, ठीक है। जैसे कि मैंने बोला था कि रिएक्शन मिक्सचर का कंपोजिशन और इंडिविजुअल रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट का सबका, अ, ये हीट कैपेसिटी सेम है, तो सी पी बी भी 0.5 आ गया और सी पी पी भी 0.5 आ गया, ठीक है, मोल वाले यूनिट में फ्रेंड्स। अब देखिए इनलेट पे फीड में कौन कौन है, ए एंड बी है, ठीक है। तो, अ, ये जो हीट रिक्वायर्ड है टू रेज रिएक्टेंट टेम्परेचर वो पर मोल में आता है फ्रेंड्स, पर मोल ऑफ फीड हमें अगर रिएक्टेंट का टेम्परेचर रेज करना है तो कितना हीट चाहिए, ठीक है। तो इसका मतलब अगर हम 0.5 ए ले लेते हैं और 0.5 मोल बी ले लेते हैं तो ये हमारा आ जाएगा total heat required to raise temperature from 390 to T friends, ठीक है। और यहाँ पे C P A C P B दोनों 0.5 हो जाएगा, ठीक है। तो ऐड करने के बाद हमें ये यहाँ तक हमने फाइंड कर लिया, ठीक है। उसके बाद यहाँ से टेम्परेचर हमारा आ जाएगा two ninety kelvin, 290 kelvin. यहाँ पे फ्रेंड्स कई लोगों को कंफ्यूजन भी हो, हो सकता है, इसलिए मैंने यहाँ पे बता दिया कि heat required to raise reactant temperature to T two पर मोल होता है, पर मोल ऑफ फीड।
ऑफ फीड, ठीक है। तो पर मोल फीड है तो पॉइंट फाइव मोल हम ले लिए ए का, पॉइंट फाइव मोल ले लिए बी का, क्योंकि रिएक्ट, रिएक्टेंट में ए और बी दोनों है, ठीक है। तो पर मोल आपका फीड हो जाएगा वन, ठीक है। इस तरीके से हमारा टू नाइन्टी आ जाएगा। अब इस तरीके से इसको जब मैंने सॉल्व किया फ्रेंड्स, तो मुझे खुद बहुत सारे डाउट हुए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते समय और बहुत कन्फ्यूजन भी हो गया, क्योंकि ये जो सीपी का कन्वर्जन है मोल से केजी में, उसमें भी बहुत सारा डाउट हुआ और यहाँ पे ये वाले एक्सप्रेशन में भी बहुत सारा डाउट हुआ। तो चांसेस थे कि इस क्वेश्चन को अगर आप फार्मूले बेसिस पे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो आप गलत कर देंगे। तो सबसे अच्छा तरीका है कि आप इसको एनर्जी बैलेंस जो बहुत ही बेसिक से इसको आप सॉल्व करिए, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे कन्वर्जन हमने वन ले लिया, final temperature three ninety, initial temperature T I, और ये ए का मोल फ्लो, मोलर फ्लो रेट और ये बी का, ये टोटल वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट, ठीक है, और ये ए का कंसंट्रेशन, बी का कंसंट्रेशन और फाइनल यहाँ पे पी का कंसंट्रेशन हमें ने ये लिख लिया क्वेश्चन में जो भी गिवन है। तो सबसे पहले हमें फाइंड आउट करना है कि इस रिएक्टर में एक्सोथर्मिक रिएक्शन होने की वजह से कितना हीट प्रोड्यूस होता है फ्रेंड्स। तो इस रिएक्टर में जो हीट प्रोड्यूस होता है वो है 50 kilo joule per mole A reacted friends, ठीक है। जितना ही अगर एक मोल ए रिएक्ट करता है तो आपका 50 किलो जूल प्रोड्यूस होता है, है ना। अच्छा, अब देखिए ए कितना यहाँ पे फीड में जा रहा है, 4 kilo mole per metre cube ना, और कन्वर्जन है, अगर हम कन्वर्जन 1 लेते हैं तो ये पूरा 4000 मोल यहाँ पे रिएक्ट करेगा पर मीटर क्यूब, ठीक है। और वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट से हम अगर मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ से मीटर क्यूब कैंसिल आउट हो जाएगा, तो इसका मतलब eight into four thousand moles of A will react per hour, ठीक है। और यहाँ से mole A reacted, mole A reacted cancelled out हो जाएगा, तो टोटल, अ, फाइनली हमें मिल, मिल जाएगा कि फिर, अ, ये किलो जूल पर आवर, ठीक है, किलो जूल पर आवर। तो इतना हीट पर आवर हमारा जनरेट होगा one point six into ten to the power six friends, ठीक है। अच्छा, अब देखिए, अब ये रिएक्टर फ्रेंड्स एडियाबेटिक रिएक्टर था कि नहीं था? ये रिएक्टर एडियाबेटिक रिएक्टर था। तो एडियाबेटिक रिएक्टर में फ्रेंड्स हीट जनरेटेड जो भी इनसाइड रिएक्टर होगा वो इस रिएक्शन मिक्सचर के टेम्परेचर को इंक्रीज करेगा, है ना। तो जो भी हीट हम सप्लाई कर रहे हैं वो हमारा, अ, रिएक्शन मिक्सचर के टेम्परेचर को इंक्रीज करने में यूज हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा हीट जनरेटेड इतना है 1.6 point six into ten to power six kilo joule per hour, ठीक है। और यहाँ पे मास फ्लो रेट और heat capacity into delta T, delta T कितना है, टी आई से 390 हुआ तो three three ninety minus T I delta T हो गया। सी पी हमारा रिएक्शन मिक्सचर का गिवन है और वो मास फ्लो रेट कितना हो जाएगा friends, volumetric flow rate into density, ठीक है। वॉल्यूमेट्रिक फ्लो रेट हमारा 8 दिया गया है, डेंसिटी 1000 दिया गया है और सीपी भी हमारा केजी में ही जितना दिया है सीधा सीधा हम यहाँ पे पुट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ से टी आई बहुत आसानी से हमारा 290 आ गया फ्रेंड्स। तो यहाँ पे आपको कोई डाउट भी नहीं हुआ होगा। और जो फॉर्मूले बेस्ड पे मैंने जो बताया, जो लेविंस पील में जो मेथड दिया गया है उस बेसिस पे आप अगर आप सॉल्व करने जाएंगे तो हो सकता है कि चांसेस है आप उसमें मिस्टेक कर देते हैं फ्रेंड्स, ठीक, ठीक है। तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए कि कौन सा मेथड आपको ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और आज के lecture के लिए इतना ही friends. Thanks for watching friends and thanks for learning. Good bye and take care.